Bihar police constable सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट होगा Written Exam में, तो क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। पहला प्रश्न है, शीशे के सिक्के सातवाहन राजवंशों ने गढ़े थे। किसने गढ़े थे? तो सातवाहन राजवंशों ने गढ़े थे। शीशे के सिक्के सातवाहन राजवंशों ने गढ़े थे। अगला प्रश्न है, समुद्रगुप्त के इलाहाबाद स्तंभ हरिसेन के द्वारा लिखे गए थे। किसके द्वारा लिखे गए थे? तो हरिसेन के द्वारा लिखे गए थे। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद स्तंभ हरिसेन के द्वारा लिखे गए थे। अगला प्रश्न है, बच्चा मनुष्य का पिता होता है, यह बात किसने कहा था? तो विलियम वर्ड्सवर्थ ने कहा था। किसने कहा था? विलियम वर्ड्सवर्थ ने कहा था। बच्चा मनुष्य का पिता होता है, यह बात विलियम वर्ड्सवर्थ ने कहा था। अगला प्रश्न है, भारत में दलहीन जनतंत्र की वकालत सबसे पहले किसने की थी? तो ये एम एन राय ने की थी। किसने की थी? एम एन राय ने। भारत में दलहीन जनतंत्र वकालत सबसे पहले एम एन राय ने की थी। अगला प्रश्न देखेंगे, मतदाताओं को परिचय पत्र प्रदान करने की व्यवस्था 1975 के चुनाव कानून के संशोधन में की गई थी। कब किस संशोधन में की गई थी? तो 1975 के चुनाव कानून के संशोधन में की गई थी। क्वेश्चन बड़ा महत्वपूर्ण है, तो क्वेश्चन को देखिए ध्यान से देखिए, तभी आपको समझ में आने वाला है। मतदाताओं को परिचय पत्र प्रदान करने की व्यवस्था है ना 1975 के चुनाव कानून के संशोधन में की गई थी। अगला प्रश्न है, संविधान के संशोधन में राज्यसभा और लोकसभा का अधिकार बराबर होता है, है ना, बराबर होता है किसका? तो राज्यसभा और लोकसभा का जो अधिकार होता है, है ना, वो बराबर होता है। संविधान के संशोधन में राज्यसभा लोकसभा का अधिकार बराबर होता है। अगला प्रश्न है, स्टेट ड्यूटी एक प्रकार का क्या है? तो ये राज्य कर है। स्टेट ड्यूटी एक प्रकार का राज्य कर होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, दामोदर नदी घाटी की स्थापना 1948 में की गई थी। कब की गई थी? तो 1948 में की गई थी। दामोदर नदी घाटी की स्थापना कब की गई थी? 1948 में की गई थी। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक ही ज्वालामुखी नहीं है। देखिए ये ऑप्शन में रहेगा, ठीक है ना। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। आपको बताना है कि कहाँ, मतलब एक भी ज्वालामुखी नहीं है, तो उसमें ऑप्शन में रहेगा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, है ना। तो ये सब ऑप्शन से हल होंगे ये सभी प्रश्न। तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे, योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था के विचार को कार्यान्वित करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो जोसेफ स्टालिन था। योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था के विचार को कार्यान्वित करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो जोसेफ स्टालिन था। याद रखेंगे जोसेफ स्टालिन था। अगला प्रश्न है, स्वेज नहर भूमध्य सागर एवं लाल सागर को जोड़ती है। स्वेज नहर किसको जोड़ती है? तो भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है। कौन जोड़ती है? तो स्वेज नहर। अगला प्रश्न है, किसी तरल पदार्थ के विशिष्ट गुरुत्व को जानने का यंत्र क्या है? तो हाइड्रोमीटर है, ठीक है ना, वो यंत्र हाइड्रोमीटर है। किसी तरल पदार्थ के विशिष्ट गुरुत्व को जानने वाला यंत्र है हाइड्रोमीटर। अगला प्रश्न है, चंद्रमा पर सबसे पहले मानव सहित अंतरिक्ष यान कौन उतरा था? तो ये अपोलो 11 उतरा था। कौन उतरा था? अपोलो 11, है ना। मानव चंद्रमा पर सबसे पहले मानव सहित अंतरिक्ष यान अपोलो 11 उतरा था। अगला प्रश्न है, चीन की प्रसिद्ध दीवार की लंबाई लगभग आठ हज़ार आठ सौ इक्यावन किलोमीटर है, यानी पचपन सौ मील। कितना? पचपन सौ मील। चीन की प्रसिद्ध दीवार की लंबाई लगभग आठ हज़ार आठ सौ इक्यावन किलोमीटर है, जिसे पचपन सौ मील भी कहते हैं।
तो ये थे बिहार पुलिस में आने वाले सभी प्रश्न जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और आगे भी आपको इसी तरह की रिवीजन कराई जाएगी इस चैनल पे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन भी प्रेस कर लो ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पे मिलता रहे। इस चैनल पे पर डे यानी रोजाना वीडियो अपलोड किया जाता है आपके रिवीजन के लिए, तो आपको बाकी के भी अपडेट मिलते रहेंगे। तो जुड़े रहें इस चैनल से और वीडियो को भी शेयर करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।